अब बहुत हो गया मैं जा रहा हूं भीम उमीद है कि तुम किर्माडा पर अकेले हमला करने की बाद नहीं सोच रहे हो जब मेरे राजा और प्रजा कष्ट में हैं मैं ऐसे हाथ पे हाथ रखके नहीं बैठ सकता लेकिन भीम हम प्राथना कर रहे हैं पूरी बात बोले जग्गू हम कई देनों से प्राथना कर रहे हैं कहां है भगवान कृष्ण वो सामने क्यों नहीं आते क्या है किसी के पास इसक प्षू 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 सुखू कि इनके लिए ये बाकी दुनों के जैसा और एक दुन है खाना और फैस हो जाना हाँ राजू जग्गू उठो हे भगवान क्या हो गया उठो अरे ये ओहो मुझे जल्दी से उनके लिए डॉक्टर लाना चाहिए ओहो हो है ये लड़के क्या तो में जानवरों को मेरे रास्ते से हटाओगे मैं बहुत जल्दी में हूं मेरा नाम काना है और मैं यहां से कहीं नहीं जा रहा हूं और छोटे से मुर्ख बच्चे अब अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो मैं तुम्हें यहां से जाने के लिए मजबूर कर दूंगा अच्छा आगे बढ़ो ठीक है अगर यह तुम्हें इतनी अच्छी लग रही है तो तुम इसे रख लो आओ पकड़ो इसे आजाओ तुम नाजुक बच्चे जैसे नहीं हो मेरा जीवन बचाने के लिए धन्यवाद लेकिन मुझे एक बात बता कि तुम इतनी जल्दी में क्यूं हो मैं अभी भी जल्दी में हूं मेरे दोस्तोंने को जहरीले बेर खा लिये हैं बेर मैं मदब कर स जानता हूं मैं सारी जिन्दीगी यहीं पर रहा हूं मैं सब कुछ जानता हूं कि क्या इनोंने यह पेर खाये थे मैं इस जहर का उपचार जानता हूं तो मैं पूरा विश्वास है हां मुझे पर विश्वास रखो अरे भीम मेरे बच्ची मुझे लगा था कि मैं चला गया मुझे भी ऐसा ही लगा था यह सब काना के कारण हुआ है कि तुम लोग ठीक हो वाह कितना सुंदर त्रिश्य है कितना अद्भुद बालक है समय पर मदर करने वाला और बहुत सताने वाला भी कि अंदर चलो तो बड़ा तूफान आ रहा है कि काना अपने जानवरों के साथ जोबड़ी में आ जाओ तुम्हें मेरी चिंता करने के कोई जरूरत नहीं है भीम युद्ध में विजय उसी को मिलती है जो सही निशाने बाज भी हो और तेज भी तुम लोग मेरी बात समझ गए तीन के गिंती पूरी होने पर उस लक्ष पर निशाना लगाओ ठीक है एक दो तीन क्या मैं तेज था तुम्हें बुरी तरह से चोट लग सकती थी तुमने क्यूं किया ऐसा तुम्हारे सार्थी के रूप में मुझे तुम्हारी तरफ आने वाले दीरों को रोपना आना चाहिए इसलिए मैं देख रहा था कि यह मैं कर सकता हूं या मुझे और अभ्यास की ज तुमने कहा सार्थी तुमने बोला था कि अगर मैं तुम्हारे दोस्तों को जहरीले बेर से बचा लूँगा तो तुम किरमाडा के खिलाफ होने वाले युद्ध में मुझे अपना सार्थी बनाओगे सुनो मैंने ऐसा कोई वादा नहीं किया मैंने अभी तक जितने जूट नहीं बोलता कि वहां बैठो और हमारी परिशानी और मत बढ़ाओ क्यों मैं सार्थी बनने लायक नहीं हूं मुझे नहीं मालूम चोते हो संकी भी प्यारी भी और सबसे बढ़कर तुम चालाक नहीं हो हमें इस लड़ाई को जीतने के लिए चालाकी की जरूरत है अगर ऐसा है तो निश्चे करने के लिए हमें खेल खेलते हैं हम सभी नदी के दूसरे किनारे पर पड़ी उस चटान तक रेस लगाते हैं अगर तुम में से किसी ने भी मुझे हरा दिया तो मैं वही करूँगा जो तुम कहोगे ठीक है अगर तुम नदी को तेर कर पार करने की सोच रहे हो तो यह मगर मच्छों से भरी हुई है कि पैरने की बात किस ने की तो अब मैं सार्थी बन सकता हूँ हाँ बन सकते हो मैं शैतानी सेना को पास आते देख रहा हूँ शायद उन्हें कुछ पता चल गया है जब वो पास आए उन्हें आने देना हम उन पर उपर से प्रहार करेंगे ठीक है कौन हो वो पस जो अभी ठीक है भीव वहां नहीं उपर जाओ वो बहा है अमला करो यह सबक उन्हें हमारे उपर दोबारा हमला करने नहीं देगा चोटा भीम और कृष्णा चोटा भीम संकट के जब बादिल छाए चोटा भीम धबराए पूरी करने को तृष्णा आजाते है कृष्णा चोटा भीम और कृष्णा चोटा भीम धोलत पूर में खतरा चाया किरमाडा सिर्पे मंडराया चिंता में चोटा भीम आया भैसे सबका मन गबराया पूरी करने को तृष्णा आजाते है कृष्णा चोटा भीम और कृष्णा चोटा भीम खुश है मन ही मन के अंदर छुट्की राजु जग्गू बंदर चोटा भीम का साथ निभाए रूप बदल कर काना आए पूरी करने को तृष्णा आजाते है कृष्णा चोटा भी और क्रिश्ना चोटा भी